नमस्कार दोस्तों मैं विजय कसाना डिजिटल फ्री सिक्षा के यूटूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं दोस्तों जब से अरियाना में आज नए मुख्यमंतर की गोशना हुई है उसके बाद यूआउं में डाउट बना हुआ है कि आखिरकार बर्तियों को लेकर अब आगे क्या होगा सभी यूआओं के कोर और मेसेज भी आ रही है हमने पहले भी वीडियो बना कर बताया कि क्या क्या संभाव नहीं हो सकती है लेकिन अभी अभी एकसी चेर्मेन गोपाल सिंग जी खदरी का बयान आया है जी आ सात्यों नए सीम साब की गोश्णा और सबत समारों के बार अभी अभी सीम साब का एक नया बयान आया है बर्तियों को लेकर विस्तार से बताएंगे उससे पहले ही अगर आपने भी तक चैनल को सब्सक्राइब में किया तो साथियों चैनल को सब्सक्राइब कर ले ही और याना की बर्तियों से रिलेटिट पलपल की अपडेट हम लगातार आप तक पहुंचाते रहते हैं जो भी नए अपडेट होता है साथियो सबसे पहले विश्वास के साथ आप तक पहुंचाया जाता है अब आपको बताते हैं कि क्या नया बयान एचसी चेरवेन बोपाल सिंग्जी खदरी के दवारा दिया गया है तो साथियो जब उनसे पूछा गया कि क्या कोई बरतिया कैंसल होने वाड़ी है तब उन्होंने काया कि कोई भी बरतिय कैंसल नहीं होगी और क्या नई बरतियों के उपर फरक पड़ सकता है खुशकबरी वाली बात काया साथियों वह आपको बताने वाले हैं तो उन्होंने काया है कि अभी बरतियों के उपर कोई ज्यादा फरक नहीं पड़ेगा सुसाल रूटीन के कारिये हैं वह लगातार चलते रहेंगी लेकिन उन्होंने एक बड़ी खुशकबरी शेयर की साथियों कि उन्नीस तारिक को केस का सुल्यूशन ही हो जाए यानि की उन्नीस तारिक को गुड नूज मिलने की संभावना उन्होंने विजता ही है साथियों सरकार की तरफ से पुश्त यारिया तो चल्ग ही रही हों और यह पॉजिटिव मेसेज एससे चेर्मेन गोपाल सिंग जी खद कोई जाब परबाव नहीं पड़ेगा कोई बर्तिय कैंसल नहीं होगी चाए घुरूप 요rike कर सकते हैं किसी के ओपर कोई फरख नहीं पड़ेगा सीम बदला है लेकिन पार्टी उसी की है सात्यों सरकार बीजेवी पार्टी की सरकार है इसलिए ज्यादा कुछ भी बदलने वाड़ा नहीं है आपको कोई गबराने की दरूपनी है अब बात्यों के बहुते के प्रोसेस के उपर क्या रहेगा ये सीम साब के कोई नए डिसीज झाल